हेलो दोस्तों, मैं हूं अभय और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Abhay Excel computer में। दोस्तों ट्रिपल सी की इस क्लास में आज आप ट्रिपल सी के फोर्थ चैप्टर स्प्रेडशीट के अंतर्गत Libreoffice Calc के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पढ़ेंगे। तो जो भी स्टूडेंट्स ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो हर शाम आठ बजे तैयार रहें ट्रिपल सी की सबसे बेहतर तैयारी करने के लिए, क्योंकि हम यहाँ पर वही कंटेंट आपको अवेलेबल कराते हैं जिसके माध्यम से आप एक ही बार में ट्रिपल सी एग्जाम को टॉप कर सकते हैं। तो हर शाम आठ बजे तैयार रहिए। ट्रिपल सी के मॉक टेस्ट, ट्रिपल सी के ब्लॉग, ट्रिपल सी के क्रैश कोर्स, ट्रिपल सी की ई बुक, इन सभी चीज़ों के लिए विजिट कर लीजिए Abhay Excel डॉट कॉम। यहाँ पर ट्रिपल सी का कंटेंट आपको मिल जाएगा, जहाँ से आसानी से आप ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी कर सकते हो। साथ ही साथ एग्जाम देने से पहले आप सभी लोग Abhay Excel computer की ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास को देखना मत भूलिएगा, क्योंकि यह एक क्लास कराएगी आप सभी को triple C pass. Present time पर 2.6 मिलियन से अधिक व्यूज हो चुके हैं और लगातार आप सभी को सफल बना रही है। तो इस क्लास को आप जरूर देख लीजिएगा। और एग्जाम में Libreoffice की काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो Libreoffice की हमने महामैराथन क्लास भी कराई है, तो इन क्लासेस को भी आप जरूर देख लीजिएगा। और जिन्हें भी ई बुक की आवश्यकता है, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने 2100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिंक दे रखी है, जाइए क्लिक करिए, डाउनलोड करिए, पढ़िए और ट्रिपल सी एग्जाम में टॉप करिए। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की ये क्लास, क्योंकि सीधी बात नो बकवास, यही है Abhay Excel की class. Let's begin in this topic. आज का पहला प्रश्न है, Libreoffice Calc में चयनित सेल को कैसे परिभाषित किया जाता है? How is the cell selected in LibreOffice Calc defined? मतलब Libreoffice Calc में अगर हम किसी सेल को सेलेक्ट किए हुए हैं तो उसको कैसे डिफाइन कर सकते हैं, है ना, कैसे पता चलेगा कि ये हमारी प्रेजेंट टाइम पर सेलेक्टेड सेल है। आपके ऑप्शंस हैं a deep white border, a dotted border, a blinking border या बाई इटैलिक टेक्स्ट। एक डीप वाइट बॉर्डर के माध्यम से, डॉटेड बॉर्डर के माध्यम से, ब्लिंकिंग बॉर्डर के माध्यम से या इटैलिक टेक्स्ट के माध्यम से। यहां पर देखिए हम रन कमांड के माध्यम से कैल्क ओपन कर लेते हैं। सभी क्वेश्चंस को विद प्रैक्टिकल में आपको समझाऊंगा ताकि किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत ना हो, आसानी से आप समझ सकें। अब जैसे प्रेजेंट टाइम पर हमने इस सेल को सेलेक्ट किया है तो यहां पर देखिए एक बॉर्डर टाइप में आपको दिख रहा है, जहां पर भी कर्सर जा रहा है जिस सेल पे ये बॉर्डर दिख रहा है, और ये कोई डॉटेड बॉर्डर नहीं है। यहां पर हम कोई टेक्स्ट भी लिखते हैं तो ऐसा नहीं है कि इटैलिक में लिख गया है ना, वो नॉर्मली ही लिखा हुआ है, ये ब्लिंक भी नहीं कर रहा है, मतलब कैसा है, एक डीप वाइट बॉर्डर है, है ना। तो इसका राइट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा, option first, a deep white border. Note कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट, Libreoffice Calc में एक सेल से दूसरी सेल में जाने के लिए शॉर्टकट की क्या है? Tab, control plus Q, control plus M या none of these. LibreOffice Calc में मान लीजिए हम इस सेल पर हैं और इस सेल से हमें अगली वाली सेल पर जाना है, तो यहाँ पर टैब की आप प्रेस करोगे तो टैब की प्रेस करने पर क्या होगा कि आप आगे वाले टैब पर जा सकते हो, मतलब आगे वाली सेल पर आप जा सकते हो। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? Option first, tab. अब नेक्स्ट, रो को कॉलम में बदलने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? Row to column, transpose, convert या reverse. Means LibreOffice Calc में अगर कोई डाटा आपका रो में है और उसे आप कॉलम में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए आप क्या करेंगे? मान लीजिए यहाँ पर कैल्क आपका ओपन है और यहाँ पर रो में लिखा है वन, टू, थ्री और फोर। अब इसे आप क्या चाहते हैं कॉलम में करना। कॉलम क्या है, ऐसे हो जाए। तो यहाँ पर देखिए कितने हैं, एक, दो, तीन, चार। तो कॉलम आपको कितना चाहिए, एक, दो, तीन, चार। और यहाँ पर लगाइए इक्वल ट्रांसपोज, ठीक है, ब्रैकेट लगाइए। अब यहाँ पर रो वाले डाटा को आप सेलेक्ट कर लीजिए, ब्रैकेट बंद करिए और यहाँ पर आप इंटर कर देंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आपका रो में डाटा था वो कैसे हो गया आपका, यहाँ पर कॉलम में कन्वर्ट हो गया है। वन टू थ्री फोर देखिए इस प्रकार से यहाँ पर आ गया है। मतलब यहाँ पर कौन सा फंक्शन लगता है, ट्रांसपोज के माध्यम से रो को कॉलम में और कॉलम को रो में आप कन्वर्ट कर सकते हो, मतलब दोनों आपस में चेंज होंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट, LibreOffice Calc स्प्रेडशीट में सेल को कैसे संपादित करें या सेल को संपादित करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाएगा। संपादित करने का मतलब है कि अगर आप किसी सेल को एडिट करना चाहते हैं तो उसके लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं, F1, F2, F12 या नन ऑफ these. कहने का मतलब है कि जैसे यहाँ पर अभय लिखा हुआ है, अगर हमें कुछ भी यहाँ पर एडिट करना है तो यहाँ पर एडिट करने के लिए हम F2 की प्रेस करेंगे तो देखिए ये सेल हमारा एडिट मोड में आ गया। अब यहाँ पर मान लीजिए हमें लिखना है Abhay Excel computer, तो हमने एडिट करके यहाँ पर लिख दिया। तो शॉर्टकट की क्या हो गई हमारी, F2, option second. अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा चार्ट मेन्यू में नहीं है? Pie chart, bar chart, line chart या स्क्वायर चार्ट। बताइए कौन सा चार्ट मेनू में है और कौन सा नहीं है।
कहने का मतलब है कि यहाँ पर चार्ट का कौन सा ऑप्शन अवेलेबल है। तो Libreoffice Calc में चार्ट इंसर्ट करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं, यह प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो Libreoffice Calc के अंतर्गत अगर आप चार्ट को इंसर्ट करना चाहते हो तो चार्ट को इंसर्ट करने के लिए आप इंसर्ट मेनू में जाओगे, यहाँ पर चार्ट का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखिए चार्ट विजार्ड का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। जूम करके दिखाते हैं, जहां पर आपको मिलता है column chart, bar chart, pie chart, area chart, line chart, X Y scatter chart, bubble chart, यहाँ पर net chart, stock chart, column and line chart. ये चार्ट आपको यहाँ पर अवेलेबल मिलते हैं, तो इनके आप नॉर्म नोट कर लीजिएगा। Column, bar, pie, area, line, X Y scatter, bubble, net, stock, column and line, ये चार्ट यहाँ पर अवेलेबल हैं। अब यहाँ पर देखिए चार्ट में जैसे कॉलम सेलेक्ट किया है तो नॉर्मल चार्ट है, स्टैक्ड है, है ना, परसेंट स्टैक्ड है, ये आता है। एक क्वेश्चन यहाँ से यह पूछा जाता है आपके एग्जाम में कि क्या आप किसी चार्ट को थ्री डी इफेक्ट दे सकते हो? तो जी हाँ, बिल्कुल सही है, हम थ्री डी इफेक्ट दे सकते हैं। यहाँ पर देखिए थ्री डी लुक का ऑप्शन मिलता है, जिससे हम चार्ट को क्या कर सकते हैं, थ्री डी लुक दे सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐसे आपको थ्री डी लुक देखने को मिलता है। अब थ्री डी में भी देखिए यहाँ पर बार है, सिलेंडर है, कोन है, पिरामिड है, ये उसके अलग से ऑप्शंस हैं। जैसे पिरामिड पे क्लिक कर दिया तो आप देख सकते हो पिरामिड में हो गया, कोन में कुछ ऐसे आपको दिखता है, सिलेंडर में आप करते हैं तो उसकी साइज, उसका शेप कुछ ऐसा होता है, बार में कुछ ऐसा होता है। तो ये चेंजेस यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए कॉलम, बार, पाई, ये सब कुछ आपको मिल गया। तो यहाँ पर पूछता है कौन सा ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, तो यहाँ पर देखिए पाई था, बार था, लाइन था, स्क्वायर चार्ट तो वहां पर अवेलेबल था नहीं, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, स्क्वायर चार्ट। अब नेक्स्ट, डेटा श्रृंखला प्रदर्शित करने के लिए निम्न में से किस चार्ट का उपयोग किया जाता है? Which of the following chart is used to display a data series? Column, bubble, pie या नन ऑफ these. तो अलग-अलग डेटा टाइप के लिए अलग-अलग चार्ट्स का उपयोग किया जाता है। यहाँ पर डेटा सीरीज की बात की गई है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पाई चार्ट का उपयोग इस कार्य के लिए किया जाता है। अब नेक्स्ट, Libreoffice Calc में टेम्पलेट फाइल का एक्सटेंशन नाम क्या होता है? Dot ODS, Dot X L S X, dot X L T, dot O T S. LibreOffice Calc है क्या? आपका एक स्प्रेडशीट प्रोग्राम है। जैसे एम एस ऑफिस में आप उपयोग करते हैं एक्सेल का, वैसे ही Libreoffice में आपको मिलता है कैल्क। अब ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जाता है कि कैल्क का एक्सटेंशन क्या होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बेसिक सी बात है कि Libreoffice Calc का एक्सटेंशन क्या होता है, तो होता है बेटा डॉट ओ डी एस। क्या होता है? Dot O D S. और यहाँ पर बात की गई है टेम्पलेट फाइल की। टेम्पलेट फाइल क्या होती है? पहले से जो बने बनाए कस्टम पेजेस होते हैं उसे बोलते हैं टेम्पलेट फाइल। मतलब पहले की जो डिज़ाइन तैयार है वहां पर सिर्फ आपको चेंजिंग करना, एडिटिंग करना है, वही आपकी टेम्पलेट फाइल कहलाती है। समझ गए? तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? डॉट ओ टी एस, क्योंकि जो टेम्पलेट फाइल है इसका एक्सटेंशन डॉट ओ टी एस होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। Libreoffice Calc स्प्रेडशीट में font size drop down menu में मिलने वाला फॉन्ट साइज क्या है? 27, 25, 23 या 28। मतलब यहाँ पर कह रहा है कि जो फॉन्ट साइज का ड्रॉप डाउन मेनू है वहां पर निम्नलिखित में से कौन सा फॉन्ट साइज अवेलेबल मिलता है? 27, 25, 23 या 28। आइए वे प्रैक्टिकल देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए आप फॉन्ट ड्रॉप डाउन मेनू में देखिए तो यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट फॉन्ट साइज कितनी है? 10 है। अब यहाँ पर देखिए आप 20 है, 21 है, 22 है, 24 है, लेकिन यहाँ पर ना 25 है ना 27 है, यहाँ पर 28 आपको अवेलेबल मिलेगा, ना ही 23 है, है ना। तो यहाँ पर क्वेश्चन हमारा क्या कहता है? 27, 25, 23, तो ये अवेलेबल नहीं है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? 28। ठीक है, समझ गए। अब next, what will be the value of equal 256 divide by min five comma zero comma eight? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो यहां पर देखिए आपको पता होना चाहिए कि मिन फार्मूला कैसे वर्क करता है। फार्मूले से रिलेटेड मैंने एक वीडियो कराया है, आप यूट्यूब को विजिट करेंगे और वहां पर सर्च कर लीजिएगा formula capsule by Abhay Excel. क्या सर्च करना आपको? Formula capsule by triple C या Abhay Excel, जो भी आपको सर्च करना है आप सर्च कर सकते हो। तो यहाँ पर सबसे ऊपर आपको ये वीडियो मिल जाएगा Libreoffice Calc फार्मूलाज का हमारा, जहां पर सभी फार्मूलाज को एक्सप्लेन करके मैंने समझाया है, तो इसे आप जरूर देख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। ठीक है, यहाँ पर सारी वीडियोस आप देखिए हमारी ही आपको अवेलेबल मिल रही हैं। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा? तो देखिए मिन फार्मूला क्या करता है, सबसे छोटी वैल्यू को बताता है। 5, 0 और 8 में से सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है? 0। मतलब यहाँ पर इसका आंसर कितना निकल के आएगा? 0 निकल के आएगा। मतलब इसको आप देखोगे तो नेक्स्ट स्टेप में ये हो जाएगा 256 डिवाइड बाई 0।
और कैल्क में जब किसी भी वैल्यू को जीरो से डिवाइड करते हैं तो वहां पर कुछ इस प्रकार की एरर आप सभी को मिलती है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। अब नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following option is use to show the current date. वर्तमान दिनांक देखने के लिए निम्न में से किस विकल्प का उपयोग करते हैं? टुडे, नाउ, डेट या नन ऑफ दिस. बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो करंट डेट अगर आप देखना चाहते हैं उसके लिए हम टुडे का उपयोग करते हैं। Option first is right. Today के माध्यम से हम करंट डेट देख सकते हैं। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन Libreoffice Calc में एक कॉलम का प्रतिनिधित्व करता है? One two three four, A B C D, A one B one C one, one A one B one C. बताइए which of the following can represent a column in LibreOffice Calc. तो यहां पर कैल्क में देखिए जो ये ए बी सी डी ये क्या है, कॉलम को रिप्रेजेंट करते हैं। जो ये one two three four five है ये रो को रिप्रेजेंट करती है। तो कॉलम को रिप्रेजेंट कौन कर रहा है, ए बी सी। यहां पर जैसे क्लिक हमने किया तो ये बी थ्री लिखा है, तो ये क्या है, सेल है। सेल किससे बना है, कॉलम और रो से। कॉलम नंबर कौन सा है, बी, और रो नंबर कौन सा है, थ्री। इसीलिए इस सेल का एड्रेस क्या है, बी थ्री। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, option second A B C D. अब next, what will be the value of equal ceiling 120 comma 22। Equal ceiling 120 comma 22 का मान क्या होगा? 231, 121, 120 या 132। सेलिंग फार्मूला कैसे वर्क करता है आइए समझते हैं। एक वैल्यू हमारी 120, दूसरी है 22। अब equal ceiling bracket 120 comma 22 bracket close और एंटर करते हैं तो 132 यहां पर आ जाता है। कैसे आता है ये समझिए। अगर यहां पर 122 को डिवाइड करें 22 से तो कितना आंसर आया, 5.45। अब आपको क्या करना है, यही प्रोसेस आपको वहां पर ओनली अपनाना है। जो पहली वैल्यू है, पहली वैल्यू को डिवाइड करिए दूसरी वैल्यू से, जितना भी उसका आता है भागफल, यहां पर 5 है तो 5 में एक इंक्रीज करिए, कितना हो गया, 6 हो गया। अब क्या करना है, इस 6 को मल्टीप्लाई कर दीजिए दूसरी वैल्यू से, दूसरी वैल्यू कितनी है 22, तो यहां पर देखिए आपका आंसर कितना आ गया 132। तो ऐसे आप आंसर इसका डिफाइन कर सकते हो ओरली। मान लीजिए यहां पर कितना होता, 11 होता, तो इसको समझिए, अब 11 अगर यहाँ पर होता तो इक्वल 120, जूम कर लेते हैं, इक्वल 120 डिवाइड बाई 11 कितना आ गया 10.90। तो 10.90, 10 को क्या कर देंगे हम 11, और 11 में मल्टीप्लाई किसको कर देंगे, जो दूसरी वैल्यू, दूसरी वैल्यू कौन सी है 11। तो यहाँ पर आंसर कितना आ गया 121। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों का आंसर सेम है। तो इस प्रकार से आप सॉल्व कर सकते हो सेलिंग को। यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा 132। अब नेक्स्ट, Libreoffice Calc में गोल सीक का विकल्प कहाँ पर है? विंडोज, टूल्स, डाटा या फिर फॉर्मेट। बताइए गोल सीक का ऑप्शन कहाँ पर अवेलेबल है? गोल सीक क्या करता है? पूर्वानुमान लगाता है, है ना। तो यहाँ पर देखिए आप कैल्क में जाइए, डाटा पे जाइए, तो डाटा में आपको ऑप्शन मिलता है गोल सीक का। यहीं पर आपको मिलता है पाइवट टेबल का, यहाँ पर आपको मिलता है कैलकुलेट का, वैलिडिटी, ये सब ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिलते हैं। टूल्स में आप जाते हो तो टूल्स में आपको, सॉरी यहाँ पर डाटा नहीं, टूल्स में आपको मिलता है गोल सीक का ऑप्शन, है ना। गोल सीक यहाँ पर आपको मिलता है जो पूर्वानुमान लगाता है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Tools, option B. अब नेक्स्ट, Libreoffice Calc में आगे की सीट पर जाने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं? Control plus A, control plus S, control plus tab या कंट्रोल प्लस टी। यहाँ पर देखिए कैल्क ओपन है। जैसे मान लीजिए बाय डिफॉल्ट यहाँ पर सीटों की संख्या कितनी होती है, तो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट सीट एक ही होती है जिसका name by default seat one होता है। प्लस पर क्लिक करेंगे तो हमारी यहाँ पर अन्य सीट ओपन हो जाएंगी। जैसे हम इस सीट पर हैं, हमें नेक्स्ट सीट पे जाना है, कंट्रोल के साथ टैब हमने कर दिया तो देखिए हम सीट टू पे आ गए, फिर हमने कर दिया तो सीट थ्री पर आ गए। ठीक है, तो ऐसे आप यहाँ पर उपयोग कर सकते हो। ठीक है, अगर हमें वापस आना है, पीछे आना है तो कंट्रोल शिफ्ट और टैब करना है। मतलब कंट्रोल प्लस टैब से आप नेक्स्ट पे जाओगे, कंट्रोल शिफ्ट प्लस टैब से आप प्रीवियस सीट पर जाओगे। ठीक है, तो यहां पर नोट कर लीजिएगा, control plus tab for next sheet and control plus shift plus tab for previous sheet. अब नेक्स्ट, लोअर केस में लिखे गए टेक्स्ट को अपर केस करने के लिए किस कमांड का प्रयोग किया जाता है? Cycle text, proper text, upper या फिर नन ऑफ these. यहां पर क्या कह रहा है कि अगर कोई आपका टेक्स्ट है वो लोअर केस में लिखा है और उसको पूरा पूरा आपको अपर केस में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए क्या करेंगे?
तो प्रॉपर केस, अपर केस सब कुछ आपको समझा देता हूं। जैसे यहां पर देखिए स्मॉल लेटर में लिखा हुआ है Abhay Excel, हमें इसे पूरा अपर केस में करना है तो इक्वल अपर करेंगे, ब्रैकेट लगाएंगे, Abhay Excel को सेलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट क्लोज और एंटर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि पूरा आपका क्या हो गया, Abhay Excel एक ही उसमें अपर केस में हो गया। लेकिन अगर यहाँ पर प्रॉपर लगा देते तो प्रॉपर में क्या होता कि पहला टेक्स्ट कैपिटल हो जाता, बाकी सभी स्मॉल हो जाते। ऐसे ही सेम टू सेम अगर कोई अपर केस में है उसको लोअर में कन्वर्ट करना है तो लोअर का फंक्शन वहां पर यूज करेंगे। तो यहाँ पर पूछा है अपर केस में करने के लिए, तो अपर फिर टेक्स्ट को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, ऑप्शन सी is right. अब नेक्स्ट, बार चार्ट में लीजेंड का कौन सा पक्ष डिफॉल्ट रूप से दिखाई देता है? Right, left, in the middle या फिर below. Which side of legend appear by default in bar chart? मतलब बार चार्ट का जब उपयोग करते हैं तो बाय डिफॉल्ट लीजेंड्स कहां पर दिखाई देते हैं? राइट में, लेफ्ट में, मिडिल में या फिर बिलो में? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, राइट में दिखाई देते हैं। अब नेक्स्ट, यदि सूत्र की नकल करने के बाद सेल का पता बदल जाता है तो पता किसके रूप में माना जाता है? If the cell address changes after copying the formula then the address is known as, मतलब उसे किस प्रकार का सेल रेफरेंस कहते हैं, किस प्रकार का एड्रेस कहते हैं? Absolute address, relative address, mixed address या डायनेमिक एड्रेस। सेल रेफरेंस के रूप में भी कह सकते हैं कि absolute cell reference, relative cell reference या मिक्स्ड सेल रेफरेंस। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा relative address, option B is right. अब नेक्स्ट, libreoffice Calc में बाय डिफॉल्ट रो और कॉलम की संख्या कितनी होती है? दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर कॉमा सोलह हजार तीन सौ चौरासी, दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर कॉमा दस सौ चौबीस या पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस कॉमा दो सौ छप्पन या none of these. By default row और कॉलम की संख्या पूछा है। तो यहां पर देखिए अभी हम कहां पर हैं, पहले सेल पर हैं। यहां पर देखिए हमने कंट्रोल इंड प्रेस किया, कंट्रोल प्लस डाउन एरो, तो यहां पर देखिए हम लास्ट रो पे आ गए। लास्ट रो कौन सी है, दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर। और यहां पर देखिए हम कहां आ गए, एक्स एफ डी, है ना। पहले क्या था, जो लास्ट सेल एड्रेस था वो ए एम जे था। जब ए एम जे था तब वहां पर कितने थे आपके, दस सौ चौबीस कॉलम हुआ करते थे। कितने, दस सौ चौबीस कॉलम। लेकिन अब हमारा क्या है, last cell address X F D है, इसका मतलब सोलह हजार तीन सौ चौरासी कॉलम आपके हो चुके हैं। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फर्स्ट, रो की संख्या दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर और कॉलम की संख्या है सोलह हजार तीन सौ चौरासी। अब नेक्स्ट, Libreoffice Calc में क्या पूरे कॉलम को चुनने के लिए कंट्रोल प्लस स्पेस का उपयोग करते हैं? In the LibreOffice Calc is there a shortcut key to select the entire column, है ना। मतलब एक पूरा कॉलम अगर आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो क्या उसके लिए आपको शॉर्टकट की चूज करनी है, तो कौन सी चूज करनी है? Control plus space, control plus shift plus space, shift plus space या नन ऑफ these. मतलब यहां पर जैसे ये पूरा कॉलम है, इस पूरे कॉलम को आपको ऐसे सेलेक्ट करना है तो उसके लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करेंगे? तो यहां पर देखिए हम कंट्रोल के साथ में स्पेस प्रेस करते हैं तो पूरा कॉलम आपका सेलेक्ट हो चुका है। लेकिन अगर शिफ्ट के साथ में स्पेस प्रेस करते हैं तो देखिए पूरी रो सेलेक्ट हो गई है। मतलब कंट्रोल स्पेस से एंटायर कॉलम और शिफ्ट प्लस स्पेस से एंटायर रो सेलेक्ट होती है। तो यहां पर right answer control plus space. अब next, shortcut key control plus minus used for, मतलब Libreoffice Calc में कंट्रोल प्लस माइनस इस शॉर्टकट की का क्या उपयोग है, बताइए क्या उपयोग है कंट्रोल प्लस माइनस का? कंट्रोल प्लस माइनस का मतलब है कि कंट्रोल के साथ में अगर माइनस हम प्रेस करेंगे तो इसका क्या यूज है। तो जैसे कॉलम इंसर्ट करने के लिए कंट्रोल के साथ में प्लस का उपयोग करते हैं, वैसे ही अगर हम कोई, अ, कॉलम या रो डिलीट करना चाहते हैं तो उसके लिए कंट्रोल प्लस माइनस का उपयोग करते हैं, है ना। तो यहाँ पर देखिए कंट्रोल के साथ में अगर हम माइनस की प्रेस करते हैं तो यहाँ पर देखिए एक चीज इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए है कि यहाँ पर लिख के क्या आता है, डिलीट सेल, है ना। मतलब जो ऑप्शन है वो डिलीट सेल के लिए है। अब यहाँ पर आप सेल को डिलीट करना चाहते हैं, अगर आप रो या कॉलम करना चाहते हैं तो यहाँ पर टिक करना पड़ेगा। बाकी जो मेन वर्क क्या है वो डिलीट सेल का है, है ना। तो यहाँ पर जब आप जाते हो सीट मेनू में तो यहाँ पर देखिए आपको मिलता है इंसर्ट सेल का ऑप्शन, जिसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस और डिलीट के लिए क्या है कंट्रोल माइनस, और कंट्रोल प्लस माइनस के साथ में क्या है डिलीट सेल। तो राइट आंसर यहां पर क्या होगा, डिलीट सेल, ठीक है, ऑप्शन डी इज राइट। अब नेक्स्ट, वर्तमान में आप Libreoffice Calc स्प्रेडशीट में जी सेवन सेल पर हैं। कीबोर्ड की होम कुंजी दबाने के बाद आप निम्न में से कहां पर होंगे?
कहने का मतलब है कि अगर हम अपने सेल में कहाँ पर हैं, जी सेवन पर हैं। चलिए यहाँ पर जी सेवन पर आ जाते हैं, डी ई एफ और G, one two three four five six seven, है ना। अभी हम कहाँ पर आ गए, जी सेवन पर, और जी सेवन पर हम यहाँ पर हैं और हम होम की प्रेस करते हैं तो देखिए हम कहाँ पर आ गए, ए सेवन पर आ गए। मतलब जी सेवन से होम की प्रेस करने पर कहाँ पर आ जाएंगे, ए सेवन पर। Option B is right. अगर हमें जी सेवन से कहाँ पर जाना है, ए वन पे जाना है, तो कंट्रोल के साथ में होम की प्रेस करेंगे तो हम ए वन सेल पर आ जाएंगे। अब नेक्स्ट, libreoffice Calc में फुल स्क्रीन मोड के लिए शॉर्टकट की क्या है? Control plus shift plus J, control plus shift plus G, control plus alt plus G या नन ऑफ these. तो फुल स्क्रीन मोड के लिए control plus shift plus J का उपयोग करते हैं। अब नेक्स्ट, libreoffice Calc में न्यूनतम फॉन्ट आकार क्या है? चार, पाँच, छः या नन ऑफ these. तो यहाँ पर देखिए फॉन्ट डायलॉग बॉक्स आपको दिया गया है, जहां से आप देख सकते हैं मिनिमम फॉन्ट कितनी है, सिक्स है, और मैक्सिमम कितनी है, नाइन्टी सिक्स। तो याद रखिएगा मिनिमम सिक्स और मैक्सिमम नाइन्टी सिक्स होती है libreoffice Calc में फॉन्ट ड्रॉप डाउन मेनू की मिनिमम और मैक्सिमम फॉन्ट साइज। ठीक है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी सिक्स। अब next, what will be the value of equal product thirty five comma minus eight. बताइए libreoffice Calc में अगर आप प्रोडक्ट फार्मूले का उपयोग करेंगे और यहाँ पर एक वैल्यू पॉजिटिव और दूसरी निगेटिव है तो आपका आंसर क्या होगा। यहाँ पर थोड़ा सा मिस हो गया है, माइनस टू एट्टी होगा, यहाँ पर माइनस थ्री ट्वेंटी नाइन और ये यहाँ पर बाय डिफॉल्ट ऐसे रहेगा। ये इसका ऑप्शन है। बताइए, तो पहली बात तो आपको पता होना चाहिए कि प्रोडक्ट फार्मूला क्या करता है। तो प्रोडक्ट फार्मूले का वर्क होता है मल्टीप्लिकेशन। क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन। और यहां पर वैल्यू क्या है, equal product thirty five comma minus eight bracket close और एंटर करेंगे तो यहां पर कितना आ गया, माइनस टू एट्टी। ये मल्टीप्लाई करता है, एक पॉजिटिव एक निगेटिव, तो आंसर किस में आएगा, निगेटिव में ही आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन फर्स्ट माइनस टू एटी। अब नेक्स्ट, क्या किसी टेबल को अलग-अलग हिस्सों में बांटने के लिए इस ऑप्शन का इस्तेमाल किया जाएगा? स्प्लिट से, स्प्लिट रो, स्प्लिट कॉलम या स्प्लिट टेबल। अगर किसी टेबल को अलग-अलग हिस्सों में बांटना है तो उसके लिए किसका उपयोग करेंगे, बताइए।
तो टेबल को आपको डिवाइड करना है तो उसके लिए स्प्लिट टेबल का उपयोग करेंगे। कॉलम को डिवाइड करने के लिए स्प्लिट कॉलम, सेल को करना है स्प्लिट सेल, रो को करना है स्प्लिट रो, है ना। तो यहाँ पर टेबल की बात की गई है तो स्प्लिट टेबल के माध्यम से टेबल को हम दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। अब नेक्स्ट, नॉन न्यूमेरिक एलिमेंट्स जो होते हैं वो Libreoffice Calc में किधर होंगे? राइट, लेफ्ट, सेंटर या फिर जस्टिफाइड। दो प्रकार की वैल्यू होती है, एक वैल्यू होती है जो न्यूमेरिक रहेगी, ठीक है, और दूसरी आपकी नॉन न्यूमेरिक रहेगी, है ना। न्यूमेरिक का मतलब क्या होता है? नंबर्स, जैसे 52, है ना, और नॉन न्यूमेरिक का मतलब जैसे हमने लिखा Abhay Excel, है ना। तो न्यूमेरिक क्या है? नंबर देखो किधर से आया, राइट साइड से, और नॉन न्यूमेरिक किधर से है? लेफ्ट साइड से। दोनों में क्या डिफरेंस है कि जो न्यूमेरिक वैल्यू है, जो नंबर है, वो डिफॉल्ट आपका राइट अलाइनमेंट होता है, और जो नॉन न्यूमेरिक है मतलब जो कैरेक्टर्स हैं, जो वर्ड्स हैं, जो टेक्स्ट है, वो बाय डिफॉल्ट लेफ्ट अलाइन होता है। और यहाँ पर पूछा गया है नॉन न्यूमेरिक वैल्यू को, तो नॉन न्यूमेरिक वैल्यू कहाँ पर होती है? लेफ्ट में होती है, और न्यूमेरिक राइट में होती है। अब नेक्स्ट, Libreoffice Calc में सॉर्टिंग के कितने प्रकार हैं? 2, 3, 4 या फिर 5। तो Libreoffice Calc में सॉर्टिंग के दो प्रकार हैं, ऑप्शन फर्स्ट is right. अब next, in LibreOffice Calc which key is used along with the control key to create a new line और paragraph inside the cell. LibreOffice Calc में अगर आपको एक नई लाइन या नया पैराग्राफ किसी सेल के अंदर शुरू करना है, बनाना है, क्रिएट करना है, तो कंट्रोल के साथ में किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं? आल्ट, कंट्रोल, शिफ्ट या फिर इंटर। मतलब जैसे ये सेल है, यहीं पर एक नई लाइन बनाना है तो क्या करेंगे? कंट्रोल के साथ में इंटर की आप प्रेस करेंगे तो देखिए न्यू लाइन यहाँ पर आ गया। अब यहाँ पर जो आपको लिखना है वो आप यहाँ पर लिख सकते हो, फिर कंट्रोल एंटर करोगे फिर नई लाइन स्टार्ट हो जाएगी। तो राइट आंसर इसका कंट्रोल के साथ में क्या प्रेस करेंगे? इंटर। अब next, what does the dot यहाँ पर हैज आपके देखिए सिंबल बने हैं, डिस्प्ले इन this cell. अगर किसी सेल में ऐसा डिस्प्ले आता है तो इसका मतलब क्या होता है? The width of this cell is insufficient from the performance of the material, formula is incorrect, data is not valid या नन ऑफ these.
मतलब कि जो सेल की चौड़ाई है वो कम है, सफिशियंट नहीं है। किसके हिसाब से? जो सेल में मटेरियल लिखा है उसके हिसाब से। फार्मूला इनकरेक्ट होने पर, डाटा वैलिड नहीं है तब, या नन ऑफ these. तो किसी सेल में ऐसी एरर तब आती है जब उस सेल का मटेरियल ज़्यादा होता है और सेल की जो विड्थ है वो कम होती है, इनसफिशियंट होती है, तभी ये एरर आती है। तो राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट। अब नेक्स्ट, LibreOffice Calc में सेल को फॉर्मेट करने वाले डायलॉग बॉक्स को खोलने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाएगा? Alt plus one, control plus one, alt plus shift plus one या none of these. Which shortcut key will be used to open the dialog box that formats the cell in LibreOffice Calc? Alt plus 1, Control plus 1, Alt plus Shift plus 1 या none of these. मतलब यहाँ पर सीधा सा सवाल है कि format cell dialog box open करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं। तो LibreOffice Calc में अगर आप कंट्रोल के साथ में 1 प्रेस करोगे तो आपका format cell dialog box open हो जाएगा, जहां से आप नंबर की फॉर्मेटिंग, फॉन्ट की, फॉन्ट इफेक्ट की, अलाइनमेंट की, बॉर्डर की, बैकग्राउंड का, सेल प्रोटेक्शन का, ये सभी ऑप्शंस यूज कर सकते हो। तो मतलब फॉर्मेट सेल डायलॉग बॉक्स के लिए कंट्रोल प्लस वन का उपयोग करते हैं। ठीक है, तो राइट आंसर कंट्रोल प्लस वन। अब नेक्स्ट, LibreOffice Calc की वर्कबुक में डिफॉल्ट रूप से कितनी सीटें होती हैं? How many seats are there by default in the workbook of LibreOffice Calc? तो LibreOffice Calc में बाय डिफॉल्ट सीटों की संख्या मैंने आपको बताई है कितनी होती है, 1 होती है। अब नेक्स्ट, LibreOffice Calc में अधिकतम सेल ऊंचाई कितनी होती है? 3.37 इंचेस, 39 इंच, three point, sorry, 39.37 inch या नन ऑफ these. तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 39.37 इंचेस। अब next, what will be the value of equal floor 15,257 comma minus five. बताइए, अगर फ्लोर 15,257, मतलब यहाँ पर 15,257 और दूसरी वैल्यू कितनी है माइनस फाइव, तो इसका आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर लगाते हैं इक्वल फ्लोर Bracket first number comma second number bracket close और इंटर करते हैं तो यहाँ पर देखिए आपका क्या आ गया, एरर आ गया। अगर यहाँ पर कोई भी एक वैल्यू नेगेटिव में रहती है तो आंसर हमेशा क्या आता है, एरर आपको मिलता है। परेशान नहीं होना है, जब भी देखना है एक वैल्यू निगेटिव है, चाहे वो पहली हो या दूसरी हो, तो यहाँ पर एरर ही आपको मिलेगा, है ना। मतलब यहाँ पर अगर आप मान लीजिए ये वैल्यू जो है, ये वाली जो वैल्यू है, इसको हम क्या कर देते हैं, यहाँ पर निगेटिव कर देते हैं, और ये वैल्यू जो है उसको हम पॉजिटिव कर देते हैं, तब भी क्या आएगा, एरर आएगा। मतलब दो में से कोई भी वैल्यू अगर निगेटिव है तो एरर, लेकिन जब दोनों निगेटिव होंगी तब एरर नहीं आएगा, तब वहां पर आंसर आएगा। कैसे करना है तो फार्मूला कैप्सूल देख लेना। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा वित्तीय फंक्शन नहीं है? एफ वी, सम, एन पी वी या P M T. F V future value, ये भी फाइनेंशियल फंक्शन है। सम आपका फाइनेंशियल फंक्शन नहीं है। एनपीवी और पीएमटी ये दोनों फाइनेंशियल फंक्शन है। तो राइट आंसर यहाँ पर सम। सम का उपयोग क्या है? जोड़ना, ऐड करना। अब next, what will be the value of equal quantity five comma two, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो यहां पर देखिए इक्वल फॉर्मूला लगाते हैं five comma two, bracket close और इंटर करते हैं तो राइट आंसर कितना आ गया, टू आ गया, है ना। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन फर्स्ट। अब next, from which menu is the text colour change in LibreOffice Calc. LibreOffice Calc में टेक्स्ट का रंग किस मेनू से बदला जाता है? एडिट, फॉर्मेटिंग, स्टाइल या फिर व्यू। बताइए टेक्स्ट का कलर अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो किस मेनू से आप करेंगे? तो यहाँ पर देखिए स्टाइल दिया गया है, स्टाइल से यहाँ पर आप अलग अलग स्टाइल लगा सकते हैं, है ना। फिर यहाँ पर फॉर्मेट आपको मिलता है, फॉर्मेट में देखिए आपको टेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है, टेक्स्ट में बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। यहाँ पर अलाइन टेक्स्ट का है, नंबर फॉर्मेटिंग का है, क्लोन फॉर्मेटिंग का है, बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर आपको मिलते हैं जिनके माध्यम से आसानी से आप कर सकते हो। टेक्स्ट कलर चेंज करना है तो ये सभी फॉर्मेटिंग के ही ऑप्शंस हैं जहाँ से आप टेक्स्ट का फॉन्ट कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हो। यहाँ पर लिखेंगे तो फॉन्ट देखिए इस कलर में आ गई, है ना। तो ये सभी फॉर्मेटिंग के अंतर्गत ही आते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी फॉर्मेटिंग। अब नेक्स्ट, Libreoffice Calc में कॉलम की चौड़ाई बढ़ाने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं? Alt plus left arrow, alt plus right arrow, both या नन ऑफ the above. चौड़ाई बढ़ाना है तो यहाँ पर देखिए जैसे Libreoffice Calc ओपन है, ये सेल है, इसकी चौड़ाई हमें बनाना है। आल्ट प्लस राइट एरो हम प्रेस करते हैं तो आप देख सकते हो सेल की विड्थ बढ़ रही है, और आल्ट के साथ में लेफ्ट एरो प्रेस करते हैं तो यहाँ पर देखिए सेल की विड्थ कम हो रही है। तो alt plus left arrow decrease the cell width, और आल्ट के साथ में राइट एरो प्रेस करते हैं तो इंक्रीज सेल विड्थ। ठीक है, तो आल्ट प्लस राइट एरो, क्योंकि यहाँ पर चौड़ाई बढ़ाने की बात की गई है, घटाने की बात की गई होती तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता। अब next, if we use the function equal count a comma b comma c comma one comma two, what will be the result. अगर हम Libreoffice Calc में equal count A B C comma one two करेंगे तो क्या आंसर आएगा? ए बी सी वन और टू। तो आपको पता होना चाहिए कि जो काउंट फार्मूला है वो सिर्फ और सिर्फ नंबर्स की काउंटिंग करता है, ना कि टेक्स्ट की। और A B C one comma two में कितने नंबर हैं? एक ये नंबर है, एक ये नंबर है, इसीलिए यहाँ पर राइट आंसर कितना आ गया? टू आ गया, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट, क्योंकि काउंट फार्मूला सिर्फ न्यूमेरिक वैल्यू को काउंट करता है, वो टेक्स्ट को काउंट नहीं करता है। अब नेक्स्ट, कैल्क में Libreoffice की छवि के लिए किस मेनू का उपयोग किया जाएगा? Which menu will be use to image LibreOffice Calc. मतलब अगर आप Libreoffice Calc के अंतर्गत इमेज का उपयोग करना चाहते हो तो उसके लिए किसका उपयोग करेंगे? फाइल, इंसर्ट, व्यू या फिर टेबल। बताइए, इमेज इंसर्ट करना है तो उसके लिए किसका उपयोग करेंगे? बताइए फटाफट क्या होगा इसका राइट आंसर। तो यहाँ पर देखिए व्यू पे जाते हैं तो व्यू में यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शंस मिलते हैं, जहाँ पर आपको गैलरी का ऑप्शन मिलता है, गैलरी से भी आप कर सकते हो। इंसर्ट पे जाओ तो यहाँ पर इमेज का ऑप्शन मिलता है सबसे ऊपर ही, जहाँ पर क्लिक करके आप क्या कर सकते हो, इमेज को इंसर्ट कर सकते हो। तो राइट आंसर से क्या हो जाएगा, इंसर्ट। अब नेक्स्ट, क्या Libreoffice Calc में एक चयनित पंक्ति की चौड़ाई बढ़ा सकते हैं? ट्रू या फॉल्स, बताइए। तो बिल्कुल सही बात है, जो भी रो आपने सेलेक्ट की है उसकी विड्थ को आप बढ़ाना चाहें तो बढ़ा सकते हैं। अभी मैंने आपको दिखाया था कैसे उसकी विड्थ को बढ़ा और घटा सकते हैं। अब नेक्स्ट, क्या Libreoffice Calc में असीमित पंक्तियों को जोड़ा जा सकता है? Can unlimited row be added to LibreOffice Calc. मतलब Libreoffice Calc में जितनी चाहो उतनी रो को ऐड करते रहो, ट्रू या फॉल्स।
तो ये बिल्कुल आपका गलत है। ऐसा नहीं है कि जितनी चाहो उतनी रो आप ऐड कर सकते हो, उसकी एक लिमिट है। तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी फॉल्स। मैक्सिमम आप 10,48,576 रो का यूज कर सकते हो। अब next, can we hide row in LibreOffice Calc? क्या Libreoffice Calc में हम रो को हाइड कर सकते हैं? तो जी हाँ, बिल्कुल सही है। रो हो या कॉलम हो, आप किसी को भी हाइड कर सकते हो और हाइड हुई रो या कॉलम को आप अनहाइड भी कर सकते हो, आप सीट को भी हाइड कर सकते हो और उसको अनहाइड भी कर सकते हो। Are row and column the same? क्या रो और कॉलम सेम है? बताइए। तो भाई दोनों में अंतर है, रो और कॉलम सेम नहीं है। रो क्या होता है? एक वर्टिकल है, एक हॉरिजेंटल है। यहाँ पर देखिए एक कॉलम है, है ना, ये कैसा है? वर्टिकल है, और ये कैसा है? हॉरिजेंटल है। तो ये दोनों में फर्क है ना, रो और कॉलम अलग-अलग हैं। अब नेक्स्ट, स्प्रेडशीट में मेल मर्ज का कोई ऑप्शन नहीं है। बताइए क्या स्प्रेडशीट में मेल मर्ज का कोई विकल्प नहीं है? तो बिल्कुल सही बात है, स्प्रेडशीट में मेल मर्ज का कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। अब next, LibreOffice Calc automatically saves your spreadsheet in temporary space while you are working on them. If you forget to save your changes or if Calc crashes, you can restore the file using auto recover. यहाँ पर क्वेश्चन ये कह रहा है कि LibreOffice Calc automatically saves your spreadsheet in temporary space. जब आप Libreoffice Calc में वर्क कर रहे होते हैं तो Libreoffice Calc ऑटोमेटिक आपकी स्प्रेडशीट को टेम्परेरी स्पेस में सेव करता है। अगर आप गलती से सेव करने को भूल गए हैं या आपका जो कैल्क फाइल है वो क्रैश हो गया है, तो आप ऑटो रिकवर ऑप्शन की मदद से आपने जो वर्क किया है अपनी कैल्क फाइल में उसको रिस्टोर कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल सही बात है, Libreoffice Calc ऑटोमेटिकली आपकी स्प्रेडशीट को टेम्परेरी स्पेस में सेव रखता है, ताकि मान लीजिए कि गलती से आपने सेव करना भूल गए या आपकी फाइल क्रैश हो गई, तो दोबारा जब आप ओपन करें तो उसको रीस्टार्ट कर सकें, रिस्टोर कर सकें। अब next, LibreOffice Calc facilitate you to insert only following types of chart in an spreadsheet: pie chart, bar chart and line chart.
तो सही बात है, है ना। आप पाई चार्ट भी कर सकते हो, बार चार्ट भी कर सकते हो, लाइन चार्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। यहाँ पर क्या कह रहा है कि क्या Libreoffice Calc आपको यह सुविधा प्रदान करता है कि सिर्फ और सिर्फ आप इन्हीं चार्ट को इंसर्ट कर सकते हो, तो ये बात बिल्कुल गलत है, क्योंकि आप इनके अलावा भी और अदर चार्टेस हैं उनको भी आप इंसर्ट करके यूज कर सकते हो। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, क्योंकि यहाँ पर लिखा है सिर्फ, तो सिर्फ यही तो नहीं है। आप pie chart, bar chart, line chart के अलावा column chart, X Y scatter chart, column and line chart, इनको भी आप यूज कर सकते हो। बबल चार्ट है, स्टॉक चार्ट है, है ना। तो ये फॉल्स। अब next, LibreOffice Calc support pivot table feature. क्या LibreOffice Calc pivot table feature को सपोर्ट करता है, ट्रू या फॉल्स? तो बिल्कुल सही बात है, LibreOffice Calc pivot table feature को सपोर्ट करता है। Option first is right. अब next, control plus space bar is the shortcut key in LibreOffice Calc to selected the entire row of spreadsheet. Spreadsheet की पूरी रो को, एक रो को सेलेक्ट करने के लिए क्या control plus space bar shortcut key का उपयोग करते हैं? तो कंट्रोल के साथ में स्पेस बार आप करोगे तो पूरा कॉलम सेलेक्ट होगा, और शिफ्ट के साथ में स्पेस बार करोगे तो पूरी रो सेलेक्ट होगी। तो यहाँ पर बात की गई है किसकी, इंटायर रो की, और शॉर्टकट क्या है, कंट्रोल प्लस स्पेस बार। तो ये आपका फॉल्स है, ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। अब next, Calc is used for documentation and report writing. क्या कैल्क का उपयोग डॉक्यूमेंटेशन और रिपोर्ट को लिखने के लिए करते हैं, ट्रू या फॉल्स? तो कैल्क क्या है, आपका एक स्प्रेडशीट प्रोग्राम है, ना कि कोई डॉक्यूमेंट प्रोग्राम है ना। तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी फॉल्स, क्योंकि कैल्क का उपयोग ये बिल्कुल भी नहीं है, इसके लिए Libreoffice राइटर का उपयोग करते हैं। अब next, shortcut key to apply currency format with two decimal places in LibreOffice Calc. LibreOffice Calc में अगर आप करेंसी फॉर्मेट चाहते हैं तो उसके लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करेंगे? Control plus shift plus dollar, control plus shift plus percent, control plus shift plus and या कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस डॉट। तो यहाँ पर Libreoffice Calc में आप जाते हैं तो यहाँ पर आपको फॉर्मेट का ऑप्शन मिलता है।
फॉर्मेट में आपको देखिए नंबर फॉर्मेट का मिलता है, जहां पर जनरल के लिए control plus shift plus six, number के लिए control plus shift plus one, percentage के लिए control plus shift plus five, currency के लिए control plus shift plus four, date के लिए control plus shift plus three, scientific के लिए control plus shift plus two का उपयोग किया जाता है। लेकिन हमारे ऑप्शन में ये सब कुछ नहीं दिया गया है। हमारे ऑप्शन में क्या है, control plus shift plus dollar. तो पहला यहाँ पर हम ट्राई करते हैं, मान लीजिए यहाँ पर लिखा है ट्वेल्व, तो यहाँ पर control plus shift plus dollar का यहाँ पर साइन देखिए उपयोग करते हैं, तो ऑटोमेटिक यहाँ पर क्या आ गया, करेंसी का सिंबल आ गया और बाय डिफॉल्ट में टू डेसिमल प्लेसेस यहाँ पर मिल गए। तो क्वेश्चन भी हमारा यही कह रहा है क्या, विद टू डेसिमल प्लेसेस, तो बिल्कुल सही बात है। तो right answer control plus shift plus dollar है ना, करेंसी फॉर्मेट भी अप्लाई हो गया और टू डेसिमल प्लेसेस भी आ गए। तो ये थे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। मैं आशा करता हूं कि आज की यह क्लास आपको पसंद आई होगी। दोस्तों ट्रिपल सी का क्रैश कोर्स लेने के लिए विजिट कर लीजिए Abhay Excel dot com. यहाँ पर ट्रिपल सी का कंप्लीट क्रैश कोर्स मिल जाएगा, जहां पर चैप्टर वाइज पूरा थ्योरेटिकल पार्ट आप पढ़ सकते हैं, है ना। फर्स्ट चैप्टर, सेकेंड चैप्टर, यहाँ पर आपको पावरफुल वीडियोस मिलेंगे, चैप्टर वाइज कंप्लीट थ्योरी मिलेगी, चैप्टर वाइज क्वेश्चन आंसर मिलेंगे, प्रीमियम ई बुक बिल्कुल फ्री मिलेगी, प्रीमियम मॉक टेस्ट बिल्कुल फ्री मिलेगा, डाउट सेशन भी मिलेगा। तो एक बार खुद को एनरोल करिए, पढ़िए और ट्रिपल सी एग्जाम में टॉप करिए। जिन्हें भी ई बुक की आवश्यकता है, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए, डाउनलोड करिए और पढ़िए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में शाम आठ बजे। तब तक के लिए बाय बाय। उससे पहले आप सभी लोग क्लास को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए।